नमस्कार, नमस्ते, हरिओम, जय सिया राम। सभी को राम राम सा खम्मा घणी। बहुत सी बहनों का निवेदन रहा है, बहुत सी बहनों ने कमेंट किया है कि आप बेल और बूटी का जो भी वीडियो बनाएं तो वो साथ में बनाएं, अलग-अलग ना बनाएं। कभी आप बेल दिखाते हैं और कभी बूटी दिखाते हैं। तो उन्होंने कहा कि बेल के हिसाब से बूटी और बूटी के हिसाब से बेल का एक साथ में वीडियो बनाया करें। तो उनकी डिमांड पर आज मैं आपके लिए बेल और बूटी का साथ में कलेक्शन लेकर के आया हूँ। शुरू करें उससे पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए, जिससे गोटा, बूटी, बेल और odhna के लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहें। और अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आगे कौन सी वीडियो चाहिए और इनमें से आपको कौन सी बेल और बूटी या odhna आपको पसंद आया। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो ये बूटियाँ मैंने पहले भी एक दो वीडियो में दिखाई थी, इन बूटियों के साथ में अगर आप गोटे का कलेक्शन लेना चाहते हैं तो इस प्रकार की बेल ही लें, क्योंकि जो भी आजकल बेल आ रहे हैं उनमें सारे के सारे ऐसे ही कलर आ रहे हैं जो इस बेल में होते हैं। और ये हेवी बूटियां हैं, इनका कलर ऐसा है कि इनका कलर का कॉम्बिनेशन बेल के साथ में ही बैठ पाता है। इनके साथ में अगर आप इस प्रकार की बेल लेंगे तो ये इनके साथ में ठीक से सूटेबल हो नहीं पाएगी और आपका जो odhna है वो हेवी लेने के बाद भी, बूटी भी हेवी लेने के बाद भी वो अपना लुक उतना नहीं दे पाएगा। तो इसके साथ में अगर आप लें तो इस प्रकार की मिलती जुलती डिजाइनें, जैसे ये बेल है, बेल में मिलने वाली इस प्रकार की और भी अन्य डिजाइनें आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इस इस बूटी में इसी प्रकार की बेल है वो अच्छी लगने वाली हैं। आप अगर डार्क आउटलाइनिंग, जो ये इसकी आउटलाइन होता है ये डार्क ग्रीन कलर का होता है, कुछ में ब्लू कलर का होता है, तो इनमें अगर आप बेल लें तो आप इस प्रकार की बेल लें, क्योंकि ये इसके साथ में एकदम सेम कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में बैठने वाली है। आप ये देख ही रहे हैं, इसमें जो ये फिरोजी लाइट कलर है, सेम कलर इस बूटी में भी होने वाला है। इसमें डार्क ब्लू कलर है तो इसमें भी डार्क ब्लू कलर है। वैसे मैं इतना नज़दीक करके दिखा रहा हूँ, हालांकि बूटी है वो गोटे के odhna के ऊपर इतनी नज़दीक नहीं रहने वाली, कम से कम दो फीट की दूरी पर ये रहती हैं। फिर भी कलर कॉम्बिनेशन अपन मिलाने के लिए देखें तो आप देख ही रहे हैं एकदम सेम जो इसमें कलर है वही कलर इसमें होने वाला है। और आप देख रहे हैं पूरा स्टोन का आइटम है, हेवी आइटम है, लेस भी इसमें बढ़िया एकदम टॉप नॉच क्वालिटी की यूज में ली गई है। मटेरियल की बात करें तो मटेरियल इसमें हमेशा ही हम बढ़िया क्वालिटी का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो ये स्टोन वगैरह आप देख रहे हैं वेलवेट है, ये स्टोन वगैरह ये सारे हम अलग से लगवाते हैं। ये कच्ची लेस अलग से आती है और उसके बाद में लगवाते हैं, तो क्वालिटी से हम कभी भी समझौता नहीं करते, बढ़िया क्वालिटी का ही आपको मिलने वाला है। इसके साथ में मैं दूसरी बेल और दिखा दूं, जो ये बूटी देख रहे हैं। अब उसमें आपने देखा उस बूटी में उसमें कलर थोड़े डिफरेंट थे, जैसे इसमें ब्लू का कॉम्बिनेशन है, इसमें ब्लू का कॉम्बिनेशन नहीं है, सिर्फ आउटलाइनिंग में कहीं कहीं यूज में लिया गया है। और इसमें आप देख रहे हैं ये जो कलर है ये फिरोजी कलर है और इसमें है ये लाइट ग्रीन है। इसमें पीच का भी ऑप्शन है, इसमें पीच का नहीं है, अलग है। तो इस प्रकार की बूटी के साथ में अपन कौन सी बेल काम में लें, तो ये मैं तोता वाली दिखा रहा हूँ। ये बूटी इसके साथ में एकदम गजब बैठने वाली है, आप देख ही रहे हैं। इसमें जो पिंक कलर है सेम एज it is, इसमें भी थोड़ा इसमें से एक बूटी अपन निकाल लेते हैं और उसके बाद देखते हैं, क्योंकि सिंगल बूटी प्लास्टिक के अंदर से थोड़ी ठीक नहीं लग रही। अब देखिए आप, जो भी कलर हैं, इसमें ऑरेंज है, इसमें भी ऑरेंज है, इसमें पिंक है तो इसमें भी पिंक कलर है। जो आउटलाइनिंग इसकी है वो ग्रीन है, तो इसमें भी जो स्टोन है वो एकदम ग्रीन कलर के हैं। कुल मिला के बात यह है कि इस बूटी में ये बेल एकदम सटीक और अच्छी लगने वाली है। odhna के ऊपर कितनी सुंदर लगेगी ये आप देख ही रहे हैं। बेल और बूटी दोनों का कॉम्बिनेशन क्या गजब का बैठ रहा है, देखते ही बनता है। और इसी में अगर आप बीच में वही अपने वाला चांद अगर लगाना चाहें तो काफ़ी सुंदर लगने वाला है ही। जो ये बूटी है आप देख रहे हैं, इसके साथ में कौन सी बेल बैठेगी, तो मैंने पहले दिखाई थी, वो भी इसके साथ में काफ़ी अच्छी बैठ जाने वाली है, क्योंकि पिंक कलर का ऑप्शन इसमें भी है। और इसके अलावा आप इन आइटम्स में अगर लेना चाहें तो ये भी काफ़ी बेटर इसके साथ में मैच हो जाएगा। देख रहे हैं सिंगल बूटी अपन निकाल लेते हैं इसमें से और देखते हैं। सिंगल बूटी निकालने के बाद आप देख रहे हैं एकदम गजब का मैच इन बेलों के साथ में हो रहा है। और इस बेल को भी मैं थोड़ा आगे दिखा दूँ, इसमें भी आपको डिजाइनें हमारी शॉप पर अगर आप विजिट करेंगे तो खूब सारी डिजाइन्स आपको देखने को मिल जाएंगी। सबसे ज़्यादा यही बेल इसमें मैच हो रही है, क्योंकि जो भी कलर हैं, डार्क है, पिंक है, ये जो फिरोजी लाइट वाला है, सारे के सारे कलर इसमें मैच हो रहे हैं। इसमें और भी बूटी में भी खूब डिजाइनें मिल जाएंगी, क्योंकि वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो ज़्यादा ठीक नहीं बैठेगा। इसमें और भी खूब डिजाइन मिल जाएंगी। बेल है, बेल में भी आपको खूब सारी डिजाइन्स यहाँ पर मिल जाएंगी। हेवी odhna की एकदम शानदार शानदार डिजाइनें मिल जाएंगी। अभी इस समय घर से ही सारा काम हो रहा है तो ये आपको देख रहे हैं ये थोड़ा कम है। शॉप से अगर देखेंगे तो बहुत ही बेहतरीन और जो बेल है इनका लंबा कलेक्शन आपको मिल जाएगा, खूब सारी बेलें मिल जाएंगी। आप देखते देखते थक जाएंगे, लेकिन दुकानदार है वो दिखाते दिखाते नहीं थक पाएगा।
ये चीज़ें आप कहाँ से खरीद सकते हैं इसका मैं आपको एड्रेस बताऊँ। सुमन फेंसी एंड गोटा स्टोर, कृष्णा प्लाजा, शिव मार्केट, बस स्टैंड रानोली, सीकर के नज़दीक पड़ता है। अगर आप कहीं से भी गोटा खरीदें तो उससे पहले आपसे निवेदन है कि आप हमारी शॉप सुमन फेंसी एंड गोटा स्टोर पर एक बार ज़रूर विजिट करें। मेरा दावा है आप किसी अन्य शॉप से कभी भी गोटा नहीं खरीदेंगे, क्योंकि जो हमारी क्वालिटी होती है वो एकदम टॉप नॉच क्वालिटी की होती है। हम कभी भी क्वालिटी से समझौता नहीं करते। Thanks for watching this video.